तो Windows 10 में हम किस तरह अपनी search को इम्प्रूव कर सकते हैं, हम अपने फ़ाइल and फोल्डर को या किसी भी फ़ाइल को किस तरह एक्सेस कर सकते हैं, चलें आज जानते हैं। तो सबसे पहले टास्क बार पर इन आइकन के ऊपर या पिक्चर पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इंडेक्सिंग ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इंडेक्सिंग ऑप्शन का जो डायलॉग बॉक्स है वो हमारे पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमने फाइंड आउट करना है एडवांस। तो जैसे ही हम हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा हम इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे अगर हम देखें हमारे पास बॉटम में एडवांस search विंडो, तो इसके ऊपर हमने क्लिक करना है, यानी कि इसकी सेटिंग को हमने ओपन कर लेना है। जैसे इसकी सेटिंग हमारे पास ओपन हो जाएगी, यहाँ पर हमने एडवांस के टैब पर क्लिक करना है। जैसे ही हम एडवांस के टैब पर क्लिक करेंगे तो इसका डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास ट्रबल शूटिंग है, तो बेसिकली हमने ट्रबल शूटिंग के लिंक के ऊपर क्लिक करना है। तो हमारे पास चंद ऑप्शन एल्यूमिनेट होंगी, इनमें से हमने कोई भी अगर हमारी search में प्रॉब्लम है या इसकी हम ट्रबल शूटिंग करना चाहते हैं तो आपने उसके चेक के बटन पर क्लिक करना है। तो इस तरह आप इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट करके उनके ऊपर क्लिक करके अपनी search को इम्प्रूव कर सकते हैं और ये फौरी उसको फाइंड आउट करके फिक्स्ड कर देगा। तो इस तरह आप इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ पर टाइप करें जो भी आपका प्रॉब्लम है, यानी कि अगर search slow है तो यहाँ पर search slow लिख दें, सिंपल इतना भी लिख दें आप तो वर्किंग करेगा। तो सर्चिंग इज़ वेरी slow लिख दें। तो जैसे ही आप ये टाइप करके नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये डिडक्टिंग प्रॉब्लम का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और जो भी प्रॉब्लम है वो फिक्स्ड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो ऑटोमेटिकली फिक्स्ड जैसे ही ये फिक्स्ड होगा तो आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पर हमें मैसेज इल्यूमिनेट हो गया है कि प्रॉब्लम फिक्स्ड है और इसके डायलॉग बॉक्स को हम क्लोज़ कर देंगे। तो जैसे ही इसके डायलॉग बॉक्स को हम क्लोज़ करेंगे उसके बाद ओके के बटन पर क्लिक करेंगे, फिर क्लोज़ करेंगे और यहाँ पर क्लोज़ कर देंगे।